हेई गाइज गुट मॉर्निंग आज ये 20 अगस 2021 सौराजम डिसकस करने वाले दा हिंदूर नियूस पेपर को दोस्तों इस नियूस पेपर में आज बहुत ज़़ा खास नियूस नहीं है लेकिन जो कुछ खास नियूस है हमारे एक्जाम प्रॉस्पेक्टिव से हम उनको डिस के साथ होता है वह वह कई टैप के होते हैं जैसे इसे वह क्टी चैप करें दो कंट्री के बीच नहीं करिया तो इसलिए टररीमेंस कोई इंडिया ने अपना यूएस के साथ एक रिलेशन डेवलप किया हुआ है और उसमें बोला उन्होंने कि हम आपस में जो भी व्यापार करेंगे उसमें कोई भी कंट्री इन दोनों कंट्रीयों में आपस में क्या हुआ और टेक्स चार्ज नहीं करेंगे तो वो कब नहीं करेंगे जब दोनों FTA करेंगे फ्री ट्रेड एग्रिमेंट जैसे यूएस और इंडिया ने एक एग्रिमेंट साइन किया उसका नमें FTA तो अब अकर यूएस से कोई माल आएगा तो मैं उस पर कोई इंपोर्ट ड्यूटी FTA जब तक यूएस के अंदर जोय बैडन की सरकार नहीं आयती पुराने प्रेजिडेंट जो हमारे डॉनल्ड ट्रम्प है जब उनकी सरकार थी तो हमारे उनसे रिलेशनस अच्छे थे अमेरिका के साथ क्योंकि जो मोदी जो हैं वो उनको जादा सपोर्ट करते थे इवन ड पर बढ़ जाता था लेकिन जब से जोय बैडन है इनको हम बोल रहे हैं कि हमारे साथ या FTA कर लो तो यह करने से मना कर रहे हैं उनका हम FTA नहीं करेंगे मतलब हम बिना इस एग्रिमेंट के आपके साथ ट्रेड करेंगे मतलब जितना माल आए जाएगा उसके हिसाब से आप भारत को किस किस तरीके से भुगत ना पढ़ रहा है तो यहां पर यहीं बोलें PSGWL ने बोलाए कि देखो US गवर्मेंट जो है वो हमारे साथ इंट्रस्टिट नहीं है ट्रेड एग्रिमेंट करने के लिए देखो अब हम तो यहीं बोलेंगे इससे हमें को इंपक्ट नहीं आफगानिस्तान में जब से तालीबान आये तब से उन्होंने भी आपने परसुकी नियूस सुनी ही होगी उसमें उन्होंने बोले हम इंडिया के साथ कोई ट्रेड नहीं करेंगे और करेंगे तो बहुत सोच समझकर करेंगे बहुत ज़रूरी चीज कर जैसे हम इने शुग बट देखो अभी हमारे साथ एक खराब सिच्वेशन हो रही है बट आने वाले टाइम के अंदर हम पूरी कोशिश करेंगे इन सभी सिच्वेशन को सुधारने की तो वही यह चीज होए पियर्ज गयल ने बोली है इसके बद यहां पर एक और न्यूस आ रही है सी बी आई अब आपने केस सुना होगा जब ममताव एनरजी अपने चुनावी रेली कर रही थी उन दिनों पर बंगाल के अंदर कई सारे दंगे हुए थे वाइलेंस दंगे जैसे बोलते हैं तो चुनाव की टाइम होना आम चीज है लेकिन यह दंगे इतने खतरनाक थे कि उसमें कई स कि वो क्या कौन कौन सी पार्टी थी कौन कौन से वो लोग थे जो इन चीजों में क्या थे इन वाल्व थे पूरी उसकी इंवेस्टिकेशन की जाएगी और यह पता लगा रहेगा कि कौन कौन उसके अंदर थे और क्या के चीज़े उसमें हो सकती है ठीक है तो यह आपका CBA केस इसके बाद कर आगे वाले पेजिस पर चलें तो यहां भी ऐसा कुछ नहीं है फोड़ा और आगे चलते हैं यह थोड़ी लोकल लेवल की निउस है इसलिए मैं इस पर जादा फोकस नहीं करूंगा और चलते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूं आज यह रहूल गांदी क आगे फादर राजीव गांदी इनका बर्डें तो उसी के बारे में यहां पर बोल गए 77 अनिवस्त इसके बाद यहां पर और आगे चलते हैं नेक्स पेज़ पर चलते हैं यह कोविट से लेटर है इसको अभी हम डिसकस नहीं करेंगे थोड़ा सा लोकल लेवल का है इस बेभी जादे न्यूज अच्छी खासी नहीं को पढ़ते हैं यहां अडिटोरिल में दे रखा हुआ है कि अभी आपको पता है हो जो मॉनेटरी पॉलिसी कमीटी है वो साल में छे बर मीटिंग करती है मिनिमाम चार करनी होती है मैक्सिमेक 6 कर सकती है नहीं हर दो-दो मैने पर मीटिंग करती है तो अबि मिटिंग करती है तो अभी में जो माननना है कि जीस तरह से इंफलेशन बठती है उस denta सरा जाल किया तो हमाले ऑक ने कर वा सकती है अब मैं वह बताता हू intelligence मैंने अब को इंफलेशनARal chapter ने पढए हए है उस्क mist sẽ prezent का मनले होता है एक ऐसी inflation जिसके अंदर महंगाई तो बढ़ रही है लेकिन growth rate बिल्कुल भी नहीं हो रही है यह growth rate बिल्कुल रुकी पड़ी है और महंगाई लेवल बढ़ता ही जा रहा है इसे बुलता है stagflation तो अभी market में COVID-19 के बाद से हमारे हां पर stagflation चल दिये उस stagflation से control करने के लिए हम किसी भी rate के साथ कोई छेड़चाड नहीं कर सकता है यह पूरा editorial उसी पर बेस्ट है ठीक है जो हमारे डिप्टी गवरनर है जो हमारे आरबे गवरनर है उन सबने यह सारी चीज़े बोली है इसके बाद है arms and women अब आपको बता हूँ कल की newspaper में आपको बताया था NDA के अंदर अब महिलाओ कोई भी भरती होनी स्टार्ट हो गई है ठीक है NDA के अंदर तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जगहें जहां पर कहा जाता है कि जो male members हैं वो जाद अच्छा perform कर सकते हैं इसलिए हम वहाँ पर पूरी तरह से restriction लगा देंगे women's के लिए जो अभी तक लगाई भी गी थी बट यहां पर women empowerment को एक तरफ हम बढ़ावाद दे रहे हैं और एक तरफ कुछ exams में women's की restriction कर रहे हैं कहीं न कहीं चीज़ गलत है इस चीज को कहीं न कहीं मोदी गवर्मेंट ने समझा और उन्होंने एक judgment पास किया कि आने वाले टाइम के अंदर एंडी के अंदर या कोई भी ऐसी वेकैंसी जहां पर girls को अलाओ नहीं थी तो यह भी कोई खास नहीं है इसके अंदर कोविट 19 से डेट केसी से इसके आरहे हैं बोलागा विसकली क्या बोलता है मैं आपको ऊपर ऊपर से बता जो क्योंकि ज्यादा देखो कोविट 19 की तो न्यूज एक तरह से न्यूज चैनल जैसी लगने लगती है ठीक है पर हमारे लिए इंपोर्टेंट के है कि कोविट 19 में हमने एक चीज़ सीखी कि लाइफ में हो हुछ या ना हो लेकिन एकॉनमी के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर होना बहुत ज़ादा ज़ कर चुके हैं फूरी तरह से खताम हो चुका था लोग हॉस्पिटल में घुस ही नहीं पा रहे तो उनका एडमिशन ही नहीं हो पा रहा था मतलब बहुत सारी चीज़ आपने लिए उसी पर बेच दे जो यह बताता है कि गॉर्मन का डेटा डेट केसिस का कुछ कहता है बट और ग्रांड रियालिटी कुछ और ही निकल के आती है यह बात आप भी जानते हो कि कितनी सारी डेट केसिस हुई ड्यूट्यू लैक ऑफ ऑक्सीजन और कोविट नैंटीन बट जब हम डेटा की बात करता है तो डेटा वो कुछ औरी पिच्चर बताता है यह यह डेटा अग मैं इस पर जादा फोकस नहीं करूंगा और यहां पर आपको पता ही हुआ कुछ तैम पहले मैंने आपको न्यूज में बताया था कि जो 50 परसंट जो रिजर्वेशन कोटा है ओबी सी का उसको कर दिया गया है ठीक है अब एक बात मैं आपको बता हूँ कोई भी जैसे मेजर कि यहां से बोट बने के सबस्यादा चांस होते हैं और जितने भी दलत दलित लोग होते हैं या अंडर प्रिविलिज्ट सोसाइटीज होती है इनको कोटा बहुत पसंद है तो यह कादरे से बिहार में और भी कई जगों पर अभी चुनाव होने वाले हैं तो उन चुनावो कि आगे चलते हैं आगे भी हाँ ऐसा कुछ भी नहीं है यहां पर बोला गया है कि अफगानिस्तान जिसको तालिवान ने कैप्चर कर लिया है अब पर पूरी दरिक्सित तालिवान की सरकार बनने ही वाली है समझो ठीक है इवन उन अपना जंडा भी जो तालिवानी जंडा 248 लोग अब भी वहां पर फसे हुए है और उनकी पूरी लिस्ट बगादा सब बन गई है अब बस इंतजार है तो अब उसका एक्जिक्वेशन का कि कब वहां पर जाकर हमारा प्लेन जो है वो उन सभी लोग को लेकर आएगा क्योंकि वहां के सिच्वेशन बहुत ज्याद मतलब कंसीडर नहीं कर रहा है आज का हिंदू नियूस पर यहीं पर खतम करते हैं छोटा साथा क्योंकि आज जादा ची नियूस जिसमें नहीं थी ठीक है चलिए तो आज के लिए इतने बाकि मिरतें नेक्स आस में तब तक के लिए पीसा आगते